नवस्कार, ओम शान्ती, मैं हूँ श्रेया और आप देख रहे हैं पीस नियूज बुलिटिन की शुरुआत से पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर मुख्याले में कला एवं संस्कृती प्रभाग का राश्री सम्मेलण शामें हुई बॉलिवोड की कई अभी नेत्रियां सुनाए अपने दिल छूलेने वाले अनुभव और कल तरू प्रजेक के तहर जारी है व्रिक्षार ओपन का सिलसिला 40 लाग पौधे लगाने का है लक्ष अब खबर विस्तार से भारती संस्कृती अपने अंदर संगीत, मृत्य और हस्त कला जैसे अने कलाओं को समाई हुए है लेकिन उन में से सबसे महत्वपून और उप्योगी कला है किसी को माफ करना अपने दिल में करुणा का भाव रखना और इसमें जो निपून है वही वास्ताव में सच्चा कलाकार है जब हम स्वयम के आंतरिक जगत को सशक्त बनाना शुरू करते हैं ये स्वयम पर पहली दया हो गए जब मुझे किसी व्यक्ती पर गुस्ता आ जाता है जब हम किसी से गलत व्योहार कर लेते हैं चाहे कोई कर्मों के द्वारा चाहे वाणी के द्वारा चाहे विचारों के द्वारा तो क्या होता है हम अपने विचार, वाणी और कर्म से सामने वाले इंसान को दुख दे रहे हैं तब स्वयम पर दया आनी चाहिए कि है आत्मा तुम अपने स्वभाव और मुल्ग गुणों को भूल कर कहां पर भटक रही है। मित कहीं जाने माने कलाकारों ने दीप जलाकर किया। जो व्यक्ति इसको अभ्यास में लाता है सोस्त है। व्यक्ति केवल मनिष्य मनिष्य नहीं बनेगा, मनिष्य फरिस्ता बनेगा, मनिष्य देवता बनेगा। राजोगा एजुकेशन एंड रिसर्च फांडेशन और उसके अंदर का 20 विंग्स आते हैं। और उस 20 विंग में से एक विंग्स कला सस्कति प्रभाग। जो कलाकारों की जीवन के अंदर इस ज्ञान के द्वारा ऐसा परिवर्तन लाती है कि वो अपना काम भी न छोड़े, अपने कला भी न छोड़े, लेकिन अपने कला में निपुन हो। और खुद के अंदर में भी इतनी कॉन्फिडेंस आवे, इतनी शांती आवे कि कोई भी परिस्टिती हमारे माइंड को हिला न सके। दया और करूणा की संस्कृति की आज हम जो बात कर रहे हैं, इस विशे को लेकर हम चल रहे हैं, तो हम जरूर अपने अंदर झांकें, खुद को देखें, ये दया और करूणा जैसे मानवीय मुल्य हमारे अंदर हैं, क्योंकि इन मुल्यों के होने पर बागि सब के मुल्य इसके इर्दगिर्ट भूमने लगते हैं मैंने परियों को देखा आप बिलीव नहीं करेंगे मुझे लगा मैं स्वर्ग लोग में आ गई हूँ जैसे गितान की देखा है बस यहीं चाहती हूँ कि मैं आप सबसे जुड़ी रहूं और यहीं चाहती हूँ कि मैं जब यहां से जाओं तो ग्यान का भंडार लेके जाओं मैं इंग्लिश मेडियम में पढ़ती थी तो वहां हमको हेवन याने की स्वर्ग के बारे में डिस्क्राइब किया जाता था वहां बोलते थे देवर, there are angels floating in white उस टाइम पर मैं सोचती थी angels in white यह कौन सा, किस की बात कर रही है यह लो वो भी आज यहां आने के बाद मैंने द इस meditation का यही एक लाव है कि आपको एक awareness मिलती है, वो awareness सबसे पहले आपके प्रती है, जब आप खुश रोंगे तो आसपास खुशी रख पाएंगे, आसपास के लोगों को आप खुश कर पाएंगे, क्योंकि आप में वो सब कुछ होगा तब आप वो हसी खुशी किसी को दे पाएंगे, जब आप खुश नी होंगे तो आप क्या देर पाएंगे? एक ऐसी इजद बनाई है, एक ऐसा दर्जा बनाया है, मुझे नहीं लगता कि देश, इस देश के अंदर और देश के बाहर ऐसी कोई संस्ता हो, जिसको हम इनके मुकाबले में खड़ा कर सकते हैं, बात आ रही है, ओम और शान्ति, हमारे संगीत का प्रादूर भाव ही ओम स भगवान ब्रम्हा और भगवान विष्णू तीनों का समावेश है, और इसी अउँ मौ से हमारे स्वरों की, हमारे नाद की, हमारे सुतियों की उत्पत्ति हुए, जिससे संगीत एका कार होता है। आप कुछ खबर एक नजर में। 2022 का मिला सम्मान। गुजरात के छोटा उदैपूर में आजादी के अमरित महोसफ के तहत पुलिस लाइन में कारिक्रम। बीके डॉक्टर मॉनिका ने पुलिस कर्मियों को कल तरूर प्रजेक की दी जानकारी। अधिकारियों समेत 140 पुलिस कर्मियों को व्रिक्षा रोपन के लिए किया गया प्रेरित। पशिम बंगाल के पूर्व मेदिनीपूर इस्तित तेली पोर्ता काली मंदिर में ब्रह्मा कुमारेज द्वारा सांस्कृतिक कारिक्रम। तमलुक सबजन प्रभारी बीके एलपना, सेवा केंद्र प्रभारी बीके गौरी और मधुबन से आए बीके चितरणजन रहे कारिक्रम के मुखे आती थी। बच्चों ने सांस्वेट प्रस्तूतियों द्वारा दिया ईश्वरी संदेश। बिके चित्रंजर ने व्यक्ति किये अपने विचार। बिहार के सहरसा में कोर्णा वॉर्यर्स के लिए बुद्धा कोसी मेडिकल कॉलेज में सम्मान समारो। ताने ब्रमकुमारी सेवकेंद्र द्वारा आयोजित रहाई है कारक्रम। माउंट आपुसया मेडिकल प्रभाग के कारकारी सचीव भीके बनार्सी भाई रहे कारक्रम के मुख्यती थी। सेयसा सेवाखेंडर प्रभारिबी के सनेहा और बैगुस राय सेवाखेंडर प्रभारिबी के कंचन भी रही कारकर में उपस्तिर। लेके बनार师ी ने डॉक्टर्स उस्वास्त कर्मियों की दिरगायों की कामना करते हुए किया सम्मानित। महराश के नांदेर इस्तिप फरांडे पाक सेवा केंद्र पन नांदेर गुरु द्वारा बोर्ट के सुपरिढेंड रंजित सिंह चिराग्या सदसी रंजित सिंह काम ठेकर का सेवा केंद्र प्रभारीवी के अनीता ने किया सम्मान दोनों अतीती हाले ही में संस्ता के मुख्याले में आजित धार्मित प्रभाग के सम्मेलन में आये थे और प्रभावित होकर ही उन्होंने किया है फरांड्य पाक सेवा केंद्र का व्लोकन सतरपूर के किशोर सागर सीवा केंजर पर विज्ञाने के वं अभियंतर प्रभाग का समेलन सुरक्षी तेवं टिकाव भविश्य के लिए विज्ञान, तकनीकी वं आध्यात मेरा चर्चा का विशय अधिकारी रैंके 100 से भी अधिक आफिसर हुए समेलन में शामिल सेवा केंद्र प्रभारी विज्ञाने के वह अभियंतर प्रभाग के राश्री सयोज और विज्ञान हमें बहतर दवाईयों द्वारा हमारे शरीर को स्वस्त कर सकता है लेकिन मन को सुकून नहीं दे सकता मन को अगर कोई सुकून दे सकता है तो वो आध्यात में ज्ञान और आजुट मेडिटेशन है इन दौर में लक्ष वेलफेर सुसाइटे एवं श्री खेडापती सरकार द्वाराशी शिव महापुरान कथा कायोजन प्रख्यात कथा वाचक पंडित प्रदीप मिश्राव विधायक जीतु पटवारी जी का प्रेम नगर सेवा केंद्र प्रभारी बीके शशी ओम शन्ती भवन की सीनियर राजुग टीचर बीके अनीता समित इन दौर की कई बीके बहनों ने किया सम्मान जीतु पटवारी ने राश्पती मानिन दौपती मुर्मुजी का उधारन देकर जीवन में राजुग मेडिटेशन को अपनाने की प्रेणना दी इन दौर नगर निगम चुनाओं में जीती सुनिता हाडिया को ब्रह्मकुमारिस विश्णुपूरी नगर और इंद्रपूरी सेवा केंद्र की बीके बहनों ने दी बधाई नेपाल की गोराईस्तित राजोगा ट्रेनिंग सेंटर पर युवाओं के लिए यूथ एमपावर्मेंट एंड सेल्फ ट्रांस्फोमेशन विशेप कारिकरम राप्ती शेत्रि निदेशिका बीके गीता, दांग डिस्ट्रिक जर्ज कूल प्रसात पांडे, गोल मैडलिस एथलिक निशा चौधरी, लाइन्स कलब दांग के अध्यक्ष पवन योगी मुख्य रूप से रहे मौजूद अथितियोंने सफलता के लिए सबसे पहले लक्ष निधारन करने का दिया मंत्र बीके सदस्योंने राजुक मेडिटेशन द्वारा कॉंसेंट्रेशन और विजुलाइजेशन टेकनीक बढ़ने की दिजानकारी हर्याना के कादमा में कारगल विजय दिवस पर स्वेचिक रगदान शिविर बीके वसुधा को मुख्य अथिति के रूप में निमंत्रन रग्त दाताओं का बैज लगा कर बीके वसुधा ने बढ़ाये हो मंगुत्साव पच्चास पूर्व सैनिको और विरांगनाओ को भीके वसुधा ने किया सम्मानित पंजाब के फिरोसपूर में आत्मे निर्बल किसान अभियान के तहत मलावाला गाओं में कारक्रम पिच्चतर पौदे वितरत करके हुआ कारक्रम का शुभारम गाओं के सरपन शीतल सिंग, पंचाय सदसी सुखविंदर सिंग, जस्विंदर कौर एवन कुलबीर सिंग रहे मौजूद फिरोसपूर केंट सेवा केंद्र प्रभारीबी के उशा दीदी ने शाश्वत योगी खेती की जानकारी देते हुए विक्षारोपन करने के लिए किया प्रेरित आज की बुलेटन में बस इतना ही और नई खबरों के साथ हम फिर होंगे हाजिर तब तक के लिए लेती हुँ इजाज़त नमस्कार उम्शन्ति